जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो। आप सभी को नव वर्ष की बहुत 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 ढेरों शुभकामनाएं। आपका दिन मंगल हो, स्वस्थ में हो, पूरा साल मस्ती से भरा हो। आप सभी की जो भी जायज इच्छाएं हैं वो सभी पूर्ण हो, ऐसी कामना करती हूँ। सभी बड़ों को प्रणाम, छोटों को प्यार, और जो मेरे हम उम्र हैं उनको भी बहुत बहुत प्यार और आशीर्वाद। भगवान श्री गणपति से प्रार्थना करती हूँ कि आप लोगों का ये साल बहुत ही खूबसूरत हो और बहुत ही अच्छा हो। इस साल की खासियत ये है कि <clears throat> जैसे ही बारह हुआ था तो आज का जो लगन है कन्या राशि है, और आज जो लोग बच्चे पैदा होंगे उन सबकी लगभग कर्क राशि लग रही है सुबह के टाइम में। और इस समय <clears throat> दूसरा पहर चल रहा है। इस ये जो आज के दिन का जो दूसरा पहर है, आपको पता होगा कि एक दिन में आठ पहर होते हैं और ये दूसरा पहर चल रहा है जिस समय मैं आपको वीडियो शूट करके दे रही हूँ। और मैं आज आपको एक ऐसा उपाय दे रही हूँ क्योंकि इस साल की शुरुआत शुक्रवार को हुई है और शुक्रवार माता लक्ष्मी का होता है, माता धन का होता है और सभी देवियों का होता है। देवी दुर्गा है, देवी तुलसी है, सभी देवियां जो होती हैं वो शुक्र से संबंधित होती हैं। तो माता रानी से संबंधित आज का दिन है। तो आज के दिन में ऐसा मैं क्या खास बताऊं आपको जिससे कि आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो। अगर आपको किसी ने तंग किया हो तो वो मनोकामना हो गई। बॉस में ऑफिस में, में ऑफिस में परेशान है, बॉस से परेशान कर रखा है, कलीग से परेशान कर रखा है, सास ससुर में, बहुओं में, आपस में नंद भौजाइयों में नहीं बनती है, प्रॉपर्टी को लेकर झगड़ा होता है, भाई बहन बहुत लड़ते रहते हैं, झगड़ते रहते हैं, आपको बिजनेस में बहुत ज़्यादा लॉस हो गया है, किसी ने आपको पैसा लेके भाग गया है, कर्जा नहीं निपटने में आ रहा है, आपको पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपका बच्चा बिल्कुल नहीं पढ़ रहा है, आप उसको लेके परेशान है कि पढ़ता नहीं है, काश ये पढ़ने लग जाता। आपके बहुत सारे ऐसे काम हैं यदि आप किसी से बहुत प्यार करते हैं और प्यार आपका नसीब ही नहीं हो रहा है, क्योंकि जो शुक्रवार है उसका शुक्र से भी संबंधित है, तो शुक्र आपका बहुत ज़्यादा ख़राब है, आप जिससे प्यार करते हो उसे नसीब ही नहीं कर पा रहे हो, या आपका साथी, आपका बॉयफ्रेंड, आपकी गर्लफ्रेंड आपको दूर चला गया है, पति छोड़ के चला गया है, आपकी पत्नी आपको छोड़ के चली गई, यानी कि ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी में होती हैं और आप अपनी लाइफ में डिस्टर्ब हो जाते हैं। कभी-कभी अचानक से आप बीमार पड़ गए हैं और आप बीमारी से जूझ रहे हैं, आपको रास्ता नहीं मिल रहा है, कोई ऐसी दवाई है जो काम नहीं कर रही है, <clears throat> ब्ला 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 ब्ला, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिसको लेके आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो क्या करना है, उसी के लिए आज मैं आपको एक उपाय बताऊंगी कि, और इसको आप नियमित करेंगे। आज साल का पहला दिन है भाई, आज से स्टार्ट करना और फिर से करते रहना। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से। मेरे तीन चैनल हैं, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान, द सीक्रेट ऑफ शिव शक्ति तंत्र मंत्र, संध्या सक्सेना एस्ट्रो। मैं तीनों पे वीडियोस डालती हूँ। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा।
और आज जो मैं आपको प्रयोग बता रही हूँ, आप इस प्रयोग को खुद कीजिएगा और साथ में जब आप प्रयोग करेंगे तो ये शब्द ज़रूर बोल देना कि हे गणेश जी महाराज, हे माँ लक्ष्मी, आज मेरे कहने पे या मेरे कहने पे जो लोग भी ये प्रयोग करते हैं, वो सभी लोग जो भी पूजा पाठ करते हैं, उसका दशांश मुझे अवश्य हासिल हो, ऐसी मेरी कामना है। इसको उसमें जोड़ देना जब आप अपने लिए प्रार्थना करेंगे तो आपकी पूजा मल्टीपल होगी हजार गुणा। और जब आपको जो सीक्रेट पूजा मैं बताने जा रही हूँ, जब आप उसे करेंगे और अगर आपने इस वीडियो को पचास, साठ, सौ लोगों को फॉरवर्ड किया, उनमें से अगर दस लोग भी इस वीडियो को देखकर करना शुरू करते हैं तो उन दस लोगों की जो पूजा का फल है उसका दशांश भी आपको नसीब होने वाला है। तो ये कैसे करना है अब मैं आपको बता देती हूँ। तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यदि आपको हाथ दिखाना हो, कुंडली की रीडिंग करानी हो, क्लिनिकल हिप्नोथेरेपी करानी हो, पास्ट लाइफ रिग्रेशन कराना हो, एज रिग्रेशन कराना हो, फोटो की रीडिंग करानी हो, किसी ऑब्जेक्ट की कोई चीज़ खो गई हो, गुमशुदा हो गई हो, उसकी रीडिंग करानी हो, यदि आपको किसी भी तरह की किसी भी कंसल्टेंसी की ज़रूरत है, अगर आपको वास्तु की कंसल्टेंसी करनी है कि अगर आपका वास्तु बहुत ख़राब है उसको ठीक कराना हो, आपके घर में ऑफिस में कोई दोष है उसे ठीक कराना हो, यदि आपके बिजनेस में कोई दिक्कत आ रही है उसे ठीक कराना हो, या आपको प्रश्न कुंडली से कुछ पूछना हो, तो मैं हाजिर हूँ आपके लिए समाधान को लेके। आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। पिछले आठ साल से मैं आपकी सर्विसेज में हूँ, लगभग 2014 से, और 2017 से मेरा चैनल चल रहा है। और मैंने अपने चैनल में कहा भी है कि सन 2017 से लेकर 2020 तक जो भी मैंने वीडियोस डाले हैं Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान पे, उन सभी वीडियो को जो पूर्ण रूप से देखेगा और लिख के मुझे भेजेगा कि मैंने क्या वीडियो में बताया था, साथ में चैनल को लाइक करेगा, उस वीडियो को लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करके हर हर महादेव जय श्री गणेश जी उस पर लिख के भेजेगा। चौदह सौ पंद्रह सौ जो भी जितने भी वीडियो हैं इसको धीरे धीरे जो भी भेजेगा, क्योंकि इसकी कोई टाइम सीमा नहीं है, आपका पास जब टाइम हो तब भेज दीजिए। तो जो भी भेजेंगे उन सभी व्यक्तियों को मैं अपनी तरफ से गोरोचन भेजती हूँ और अब तक बहुत से लोगों को भेज चुकी हूँ। गोरोचन बहुत ही वैल्यूएबल थिंग्स है और ये एक पार्ट है एनिमल का, इससे बहुत फ़ायदा होता है। वो सब भी मैं आपको इसी वीडियो में बता रही हूँ। कंसल्टेंस अगर आपको मेरी ज़रूरत है eight one two six four seven six three double nine पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। गोरोचन माता गाय का एक प्रोडक्ट होता है और ये दूसरे लोगों को प्रभावित करने में बहुत काम आता है, ठीक है, आकर्षण शक्ति बढ़ाता है आपकी। तो अब हम बात करेंगे आज के उपाय की। तो मैंने आपसे कहा कि यदि आपके जीवन में कोई ऐसी दुर्लभ चीज़ हो गई है जिससे आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आज शुक्रवार है, आपको एक काम करना है।
आपको अपने घर में एक तुलसी का पौधा ला के रखना है। यदि आपके घर में ऑलरेडी कोई तुलसी का पेड़ है तो उसे ला के रखना है। कोशिश करेंगे कि वो आपका तुलसी का पौधा ईशान कोण में हो। ईशान कोण में तुलसी का पौधा। यदि आप ईशान कोण में नहीं रख पाते हैं तो एक दूसरा जो कोण है वो भी मैं आपको बता देती हूँ, वो है नॉर्थ, सॉरी, साउथ वेस्ट का कोण। साउथ वेस्ट का कोण जो है ये प्रेम को बढ़ाने वाला होता है, आपकी आकर्षण शक्ति को बढ़ाने वाला होता है। और नॉर्थ ईस्ट, इन दोनों में से ही किसी एक कोण में आपको अपना पेड़ रखना है। नॉर्थ ईस्ट में रखेंगे तो बहुत अच्छी बात है। या आप आपके घर का जो बीच का स्थान है अगर वहाँ रख सकते हैं तो तीसरा स्थान वो है, वहाँ पे आपको तुलसी का पौधा रखना है। अगर ऑलरेडी घर में है तो अच्छी बात है, नहीं है तो ले आइएगा। अब आपको मार्केट में जाकर एक शालिग्राम खरीद के लाना है और शालिग्राम की स्थापना तुलसी के पेड़ के ठीक नीचे कर देनी है। छोटा सा एक गोल गोल काले रंग का पत्थर होता है जिसको हम शालिग्राम बोलते हैं। ये असली में कौन है? ये भगवान विष्णु है। और भगवान विष्णु जो है को माता पार जो देवी जो है तुलसी, वो भगवान राम से प्यार करती थी और उनसे शादी करना चाहती थी, लेकिन रामचंद्र जी ने कहा था कि मैं इस जन्म में किसी और स्त्री को अपनी पत्नी नहीं बना सकता। तो उनको वरदान मिला था। जब वो पेड़ के रूप में जन्म लिया, उनको श्राप लग गया था, तो वो तुलसी के रूप में उन्होंने जन्म लिया, तो बंधन में बंध के भगवान को भी शालिग्राम के रूप में आना पड़ा। इसलिए तुलसी विवाह भी होता है, आपको पता होगा। तो आपको एक रखना है आज शुक्रवार को, इसको आप रखेंगे लाके अपने घर में, और इसको रखने का टाइम जो है वो मैं आपको बता देती हूँ। दोपहर में आपको इसको रखना है। आज अगर रखेंगे तो चार बजे से लेके आठ बजे के बीच में इसको स्थापित कर दीजिएगा। यदि आप आज नहीं रखते हैं तो आप कभी भी रखिएगा, लेकिन शाम के टाइम में इसको स्थापित कर दीजिएगा नहा धोकर। और अगर आपने एक दिन पहले ला के रखा हुआ है तो फिर मॉर्निंग में नहा धोकर आप इसे स्थापित कर दीजिएगा। एक बार अगर आपसे हो सके तो किसी विष्णु जी के मंदिर में जाके हाथ जोड़ के आ जाइएगा, फिर स्थापित कर दीजिएगा। अगर नहीं है तो ऐसे ही कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, ये जो आपने स्थापित किया है इस पे आपको डेली सुबह एक चुटकी हल्दी में दो चम्मच कच्चा दूध मिला के और आधा कटोरी जल मिलाकर इसका घोल बनाना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए आपको इस पे इसको चढ़ाना है और उसके साथ आपको बोलना है, मेरा नाम अमुक है, मेरे पिता का नाम अमुक है, मैं अमुक स्थान से हूँ, मैं चाहती हूँ या मैं चाहता हूँ मेरा अमुक कार्य सिद्ध हो, तो हे भगवान मुझ पे कृपा करे, हे माता रानी मेरे पास धन संपदा हो, पैसा हो, नाम हो, ऐश्वर्य हो, मेरे रीचेस बढ़े, लोग मुझे प्यार दे, सम्मान दे और इस तरह से जो स्वस्थ रहूँ, मैं निरोगी रहूँ, मैं संपन्न रहूँ, मैं मेरा परिवार कुटुंब आपको जो बोलना है उस तरह से बोलकर आपको माता से प्रार्थना करनी है। और प्रार्थना करने के बाद आपको बोलेंगे कि हे देवी, मेरे कहने पे जो भी इस तरीके से आपके ऊपर नित्य प्रतिदिन कच्चा दूध, जल और हल्दी चढ़ाएगा मेरे कहने पे, उस व्यक्ति के द्वारा की गई पूजा का दशांश हिस्सा मुझे प्राप्त हो और मेरी भी मनोकामना पूर्ण करने में वो प्रार्थना मदद करे, ऐसी मेरी कामना है। तो इस तरीके से आपके कहने पे जब आप इस वीडियो को शेयर करते हैं या आप किसी को बताते हो तो जितने ज़्यादा लोग आप इस वीडियो को देखकर आपके मन के मुताबिक पूजा करना शुरू करते हैं तो उन सभी की मनोकामनाएँ पूरी होती हैं। लेकिन एक चीज़ और है कि जब आप तुलसी में भगवान शालिग्राम को स्थापित करेंगे, उनको कच्चा दूध और तुलसी जो हल्दी चढ़ाएँगे तो नीचे तुलसी के एक चीज़ और रखनी है। और वो क्या करना है वो भी आपको बता देती हूँ कि आपको छोटा सा कहीं से श्री यंत्र लेके आना है, एकदम छोटा सा फॉइल के रूप में कहीं मिल जाएगा आपको। तुलसी के पेड़ की जड़ में श्री यंत्र को गाड़ कर उसके ऊपर आपको भगवान शालिग्राम को रखकर तब जल चढ़ाएगा। तो यही है सीक्रेट कि यदि आप तुलसी के अंदर इस चीज़ को गाड़ देंगे, उसके ऊपर भगवान शिवलिंग की शिव इनकी स्थापना कर देंगे तो आपके सारे काम बनने लगेंगे। और आपकी इस बात को सुनकर, चूँकि आपने बढ़ाया है उसको, जो भी इस मनोकामना को करता है उसकी सभी मनोकामना पूर्ण होंगी। उसको बोलना होगा कि मेरी ये ये मनोकामना पूरी हो, और साथ में आप ये भी बोल देना कि हे माता रानी, मेरे कहने पे जो लोग भी आपकी पूजा पाठ अनुष्ठान कर रहे हैं उनकी पूजा का दशांश हिस्सा मुझे प्राप्त हो और मेरी कामना को जल्दी सफल करने में मदद कीजिए। तो इस तरीके से आपकी कामना बनेगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मैक्सिमम आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा लोगों को स्प्रेड कर सकते हैं कर दीजिएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इस, इस वीडियो को स्प्रेड करेंगे और जितना ज़्यादा लोग आपके देने के बाद इस उपाय को करेंगे, तो चूँकि मन, आप, मैंने ही इस वीडियो में बोल दिया है कि आपके कहने पे जो भी उस उपाय को करेगा तो उसका फल आपको भी मिलेगा। मासिक धर्म में तुलसी को नहीं छूते हैं, इसका ध्यान रखना है। और संडे को आप ये काम नहीं करेंगे, संडे को दूध, संडे को बिल्कुल भी आपको जल दूध वगैरह नहीं चढ़ाना है कि संडे को देवी तुलसी को छूते भी नहीं है, तो उनके पास जाते हैं और तुलसी जी को तोड़ते भी नहीं है, इसका चीज़ का ध्यान रखना। अगर आपको तुलसी जी तोड़ने की कभी जरूरत भी पड़ती है तो संडे को ना तो छूते हैं ना तोड़ते हैं, ठीक है।
दूषित हो जाती है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमेशा खुश रहिएगा और ये वीडियो मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। जितना आप ज़्यादा शेयर करेंगे आप ही को लाभ होगा। तो आज के लिए इतना ही। और जब आप किसी को ये वीडियो शेयर करेंगे तो आप ये ज़रूर बोल देना कि हे तुलसा माँ, मैंने अमुक व्यक्ति के या अमुक नंबर पे ये वीडियो शेयर किया है या मैंने अमुक ग्रुप में अमुक लोगों को ये वीडियो शुरू ग्रे किया है। तो मेरी इच्छा है कि मेरे द्वारा शेयर किए इस वीडियो को देखने के बाद जो जो लोग इस उपाय को कर रहे हैं उन सब की पूजा का दशांश हिस्सा मुझे प्राप्त हो। ये आपको पैसा भी मिलाएगा क्योंकि आपने तुलसी जी के अंदर श्रीयंत्र गाड़ा है। ये आपकी मनोकामनाओं को पूरा करेगा, ये आपकी पुत्र संतान की या संतान की इच्छाओं को भी पूरा करेगा। अगर आपकी कोई दुर्लभ मनोकामना है तो ये उसको भी पूर्ण करने में मदद करेगा। तो आज शुक्रवार है, आज का दिन बहुत शुभ है, खास है। लक्ष्मी जी के मंदिर जाइए, दर्शन कीजिए देवी के। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।